आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, हमें दिया गया है यदि LEMON को OVNLM लिखा जाता है तो MELON को कैसे लिखा जाएगा हमें बताना है। तो आओ देखते हैं। हमें दिया गया है L E M O N LEMON को लिखा जाता है OVNLM से। तो हमें बताना है कि MELON को M E L O N MELON को कैसे लिखा जाएगा। तो हम इस बॉक्स में इसको बंद कर देंगे। तो देखिए हमें यहाँ से स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि जो स्पेलिंग LEMON की है उसी के शब्दों से मिलकर क्या बना है, ये MELON बना है। तो हम कह सकते हैं कि जो LEMON के लिए यहाँ पर ये कूट भाषा यूज हुई है वही हम MELON के लिए यूज कर सकते हैं उन्हीं अक्षरों के लिए। तो देखिए अगर देखा जाए तो यहाँ से L के लिए क्या आया है, O आया है, E के लिए V आया है, M के लिए N आया है, O के लिए L है, N के लिए M है। इसी प्रकार हम क्या करेंगे, MELON के लिए इसका उपयोग करेंगे। तो देखिए हमें M के लिए पता लगाना है तो M के लिए बीच में है, तो M के लिए क्या दिया हुआ है, हमें N दिया हुआ है, तो यहाँ पर हम N लगा देंगे। E के लिए बात करें तो E के लिए देखिए हमारे पास कितना है, V है। E के लिए क्या है, V है, हमारे पास दो नंबर पर है। L की बात करें तो L एक नंबर पर है, यहाँ पर O दिया हुआ है तो O आ जाएगा। O की बात करें तो O देखिए यहाँ पर O के लिए L है और N के लिए M है। तो हमारे पास N V O L M बना है। N V O L M ये गलत हो जाएगा, ये भी गलत हो जाएगा। N V O L M option number three is the right answer.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।